नमस्कार दोस्तों, अगर आप onpassive में एक फाउंडर हैं और onpassive के बारे में गहराई से जानना चाहते हैं, कितनी इसकी इनकम है, कितना रेवेन्यू कंपनी के पास बिना फाउंडर्स के भी आ रहा है, कहाँ कहाँ सर्वर है, क्या चीज़ें हैं, क्या बात है, कितनी ट्रैफिक कहाँ से आ रही है, तो ये सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। और दूसरा, वो लोग जो onpassive के बारे में ज्वाइन होने से पहले यानी फाउंडर बनने से पहले जानकारी लेना चाह रहे हैं तो उनके लिए भी ये वीडियो बहुत ही काम की है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि onpassive किस तरह की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहा है। What technologies does onpassive dot com use. तो सबसे पहले बात करते हैं वेब सर्वर की। ये यहाँ पे देखिए, तो अपाचे का जो वेब सर्वर है वो onpassive इस्तेमाल कर रहा है। मेन मेन चीज़ें आपको बताऊंगा। एनालिटिक्स की बात करें तो गूगल एनालिटिक्स, यानी कि जब हम देखते हैं कि वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें दिखाई देती हैं, ऐसे एक के नीचे दो चार ऐसी चीज़ें दिखाई देती है, तो उसको एनालिटिक्स बोलते हैं, आप सभी जानते हैं। तो वो गूगल टाइप एनालिटिक्स यहाँ पे है। और उसके बाद बात करें वीडियो प्लेयर की, आप देखते होंगे onpassive में जो हम वीडियो भी बहुत सारी रहती है उनको प्ले करते हैं, तो वो किस तरह से प्ले होती है, कौन सी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल होती है, तो वो होती है यूट्यूब के जैसी, ठीक है। अब जावा स्क्रिप्ट यहाँ पे आप देखिए जे क्वेरी, ठीक है। अब onpassive dot com का प्रोफाइल, इसके बारे में भी थोड़ा सा जान लेते हैं। तो टाइटल ही इसका सबसे पहला है artificial intelligence and machine learning company onpassive. Description, OnPassive is the best artificial intelligence and machine learning company. Products built with A I and M L provides business I T services. यानी कि साफ यहाँ पे है onpassive जो है, जो उसके मूल में है वो है ए आई टेक्नोलॉजी, यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी पर ही onpassive काम कर रहा है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को इंटीग्रेट करके ही अपने सारे प्रोडक्ट onpassive बना रहा है। अब कीवर्ड की बात करें तो ये सिंपल सा है, OnPassive, OnPassive reviews, OnPassive reviews, OnPassive, OnPassive, तो ये इसके कीवर्ड्स है, ठीक है। इनको डालेंगे तो ये सर्च में आ जाता है। अब इसके बाद बात करते हैं onpassive dot com traffic summary. तो यहाँ पे देखिए अठहत्तर हज़ार नौ सौ के करीब हर रोज़ onpassive dot com की वेबसाइट पे लोग आते हैं। देखिए यहाँ पे मैं क्लियर करना चाहूँगा, इसके बाद मैं आपको वीडियो लंबी हो सकती है, जो अपनी GOFOUNDERS डॉट नेट है उसकी बताऊंगा, जो इससे कई गुना ज़्यादा मिलेगा आपको onpassive dot com से, इनकम भी, रेवेन्यू भी और सारी चीज़ें इससे कई गुना ज़्यादा मिलेंगे, डेली विजिटर भी, ये सारी चीज़ें कई गुना ज़्यादा मिलेंगी। तो सबसे पहले onpassive dot com का हम ले लेते हैं, जो onpassive dot com की वेबसाइट है। तो अठहत्तर हज़ार नौ सौ यहाँ पे डेली विजिटर आते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप देखिए नीचे, क्योंकि वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी अगर हर चीज़ को बताऊंगा, तो मेन मेन चीज़ें यहाँ पे मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो Alexa rank की अगर बात करें जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो इकतालीस हज़ार सात सौ चालीस यहाँ का जो है Alexa rank है ऑन पैसिव डॉट कॉम का पूरे वर्ल्ड में। यानी कि आप देखते होंगे करोड़ के करीब यहाँ पे वेबसाइट हैं दुनिया में और उनमें से ऑन पैसिव रैंक कर रहा है इकतालीस हज़ार सात सौ चालीस पे, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। बाउंस रेट की बात करें तो इकतालीस दशमलव चार नौ परसेंट और एवरेज विजिट ड्यूरेशन की बात करें, यानी जब कोई person on passive dot com पे आता है तो कितना टाइम वो वहाँ पे स्पेंड करता है, तो वो लगभग दो मिनट है। यानी कि ऑन पैसिव में बहुत कुछ इंटरेस्टिंग है, इसलिए कोई आदमी वहाँ पे दो मिनट तक ठहरता है, चीज़ों को देखता है। अब यहाँ पे ट्रैफिक के सोर्स क्या हैं, जो ऑन पैसिव के पास जो ट्रैफिक आती है, ये भी आप ज़रूर जानना चाहते होंगे। तो डायरेक्ट से ही सीधे बहत्तर परसेंट लोग यहाँ पे आते हैं रेफरल से, यानी कि अभी हम लोग फाउंडर बना रहे हैं तो हम लिंक भी देते हैं, तो उस पर क्लिक करके चौदह दशमलव तीन तीन परसेंट ट्रैफिक ऑन पैसिव के पास आ रहा है। सर्च से जो लोग सर्च करते हैं, जो कीवर्ड भी मैंने ऊपर आपको बताए थे, तो वो सात दशमलव नौ चार परसेंट यानी कि लगभग आठ परसेंट लोग सर्च से आ रहे हैं। सोशल से, यानी कि सोशल मीडिया की जो डिस्क्रिप्शन में लिंक होते हैं या पोस्ट में लिंक होते हैं, वहाँ से पाँच दशमलव सात तीन परसेंट यानी पौने छः के करीब। तो यहाँ पे इस तरह से ट्रैफिक सोर्स ऑन पैसिव के पास आ रहा है। अब बात करें डेस्कटॉप वर्सेज मोबाइल, यानी कि डेस्कटॉप से कितने लोग इसको यहाँ पे आते हैं, इसको खोलते हैं ऑन पैसिव डॉट कॉम को, और मोबाइल पे कितने लोग, तो डेस्कटॉप पे पंद्रह परसेंट और मोबाइल से चौरासी दशमलव नौ दो परसेंट यानी लगभग पचासी परसेंट। ठीक है, अब यहाँ पे एक मेन बात यहाँ पे आप देखिएगा, यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में बताऊंगा। विजिटर्स बाय कंट्री, यानी कि जो विजिटर करने की संख्या है, यानी कि सबसे ज़्यादा विजिटर कहाँ से आ रहे हैं, तो सबसे पहले नंबर पे है इंडिया, भारत। अब भारत की पॉपुलेशन कितनी है, लगभग एक सौ सैंतीस करोड़। ठीक है, दूसरे नंबर पे यूनाइटेड स्टेट। अब ये कंपनी यूएस की ही है, यूनाइटेड स्टेट की ही है, और यहाँ से ही दूसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा विजिटर आ रहे हैं। अब आपने बहुत सारी कंपनियों का नाम सुना होगा, नाम तो इंटरनेशनल कंपनी है, लेकिन वहाँ पे सारी ट्रैफिक इंडिया से ही आती है। ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन परसेंट कुछ ऐसा चांस होता है कि उसी कंट्री से वहाँ के लोग आ रहे होते हैं, या कुछ एक दो परसेंट होता है। लेकिन इस कॉन्सेप्ट में क्या है, ऑन पैसिव का जो एक कॉन्सेप्ट है, यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट से दूसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा विजिटर आ रहे हैं, यानी कि ये कंपनी दिल खोल कर अपने देश में भी काम कर रही है। और पॉपुलेशन के हिसाब से यूनाइटेड स्टेट की पॉपुलेशन अगर मैं गलत नहीं हूँ तो सैंतीस या छत्तीस करोड़ के लगभग होगी, और इंडिया की पॉपुलेशन अगर आप देखें तो एक 35 करोड़ के लगभग है, यानी कि पॉपुलेशन में बहुत बड़ा डिफरेंस है, इसलिए यूनाइटेड स्टेट से यहाँ पे दूसरे नंबर पे विजिटर आ रहे हैं। और तीसरे नंबर की बात करें तो बांग्लादेश से और चौथे नंबर पे कनाडा से। कनाडा का जिक्र आया तो फिर बताना चाहूँगा, जो अपने गुरसमिंदर सिंह ढिल्लन जी हैं, एलसी मेंबर हैं, सभी जानते होंगे onpassive के फाउंडर तो खासकर वो कनाडा में ही रहते हैं, वो वहाँ पे भी शायद अच्छा काम कर रहे हैं, तो वहाँ से भी चौथे नंबर पे पूरी दुनिया के 212 देशों में सबसे ज़्यादा ट्रैफिक जो आ रही है चौथे नंबर पे कनाडा से आ रही है। इंडिया पहले नंबर पे, यूनाइटेड स्टेट दूसरे नंबर पे, बांग्लादेश तीसरे नंबर पे और कनाडा चौथे नंबर पे। तो यहाँ पे विजिटर्स जो हैं पूरे वर्ल्ड से सबसे ज़्यादा इन चार कंट्री से आ रहे हैं। Where do visitors go on, तो ये तो स्वाभाविक है onpassive.com। अब इसके बाद आगे चलते हैं, मेन मेन चीज़ें जो हैं मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ जो साफ दिखाई देंगी, नहीं तो वीडियो बहुत बड़ी यहाँ पे हो जाएगी। और इसके बाद मैंने आपको वो भी बता दिया कि ये इसका Alexa rank कितना है। और इसके बाद रेवेन्यू पे आते हैं, तो रेवेन्यू मैं इसका ढूंढ लेता हूँ, जो रेवेन्यू दिखाएगा आप सब लोग जानना चाहते होंगे, how much would onpassive.com make. अब यहाँ पे डेली रेवेन्यू देखिए एक हज़ार नौ डॉलर, यानी कि इंडियन रुपीज़ में बात करें तो करीब चौहत्तर हज़ार रुपये daily revenue OnPassive company के पास आ रहा है। मतलब ये है कि जो हम फाउंडर बन रहे हैं वो उसका ये रेवेन्यू नहीं है, चौहत्तर हज़ार जो इंडियन रुपीज़ है ये उसका नहीं है, ये सबसे अलग हटके है। सिर्फ onpassive.com की वेबसाइट है, वहाँ पे लोग आ रहे हैं, उसी से ये रेवेन्यू आ रहा है हर रोज़ चौहत्तर हज़ार का, ठीक है ना। अब यहाँ पे डेली अर्निंग बाय कंट्री, यानी हर कंट्री से कितनी इनकम हो रही है, तो सबसे ज़्यादा इनकम जो onpassive.com website की हो रही है, वेबसाइट की, एस मुफारा जी की नहीं, जो ये हम लोग, आप समझिए मेरी बात को, जो हम लोग फाउंडर बन रहे हैं उसकी बात नहीं हो रही है, ये सिर्फ जो लोग onpassive.com की वेबसाइट पे विजिट करते हैं सिर्फ उसी से इनकम हो जाती है, ठीक है ना। तो ये यूनाइटेड स्टेट से सबसे ज़्यादा अर्निंग होती है और इंडिया दूसरे नंबर पे है यहाँ पे अर्निंग जो onpassive को होती है, तीसरे नंबर पे कनाडा और चौथे नंबर पे बांग्लादेश। एक छोटी सी बात मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा आपके नॉलेज के लिए, ये देखिए यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट से 615 डॉलर आ रहे हैं सबसे ज़्यादा अर्निंग, जबकि पेज व्यू यहाँ पे तिरपन हज़ार छः सौ उनहत्तर है और इंडिया दूसरे नंबर पे है, 311 डॉलर आ रहे हैं, लेकिन पेज व्यू जो है वो है एक लाख चौरानवे हज़ार चार सौ अड़सठ। इस हिसाब से तो इंडिया से सबसे ज़्यादा अर्निंग होनी चाहिए। तो यहाँ पे थोड़ा एडवर्टाइजिंग की कॉस्ट का फ़र्क होता है, तो बस इसीलिए यहाँ पे ये दिखा रहा है।
यहाँ पे कुछ लॉस भी हो जाता है कंपनी को एड ब्लॉक की वजह से, तो ये उस लॉस का डेटा यहाँ पे दिखाया जा रहा है। और इसके बाद लॉस बाय कंट्री भी दिखाया जा रहा है, तो इसको भी आप देख सकते हैं। थोड़ा सा ये दिखाया जा रहा है यूनाइटेड स्टेट से, ये सब कुछ एस्टिमेटेड है। यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ ये अर्निंग है, रेवेन्यू है और ये लॉस है, ये सब कुछ एस्टिमेटेड है। इसका मतलब एक अनुमान हम लगा रहे हैं, अनुमान लगा के ये जो डेटा यहाँ पे दिया गया है। अब बात आती है, देखिए बहुत सारे लोग बोलते हैं कि कोई भी एक वेबसाइट बना दे छोटी सी और ले आए, वैसे लोगों को जोड़ ले, तो क्या है उसमें। तो onpassive जो कंपनी है उसकी onpassive डॉट कॉम की वर्थ क्या है, तो वेबसाइट की वैल्यू क्या है। तो वेबसाइट की वैल्यू है वो है सात लाख छत्तीस हज़ार सात सौ सत्तानवे डॉलर, यानी कि इंडियन रुपीज़ में बात करें तो करीब करीब साढ़े पाँच करोड़ रुपए। अभी बहुत सारे लोग हैं वो एक वेबसाइट बनाते हैं, दो लाख की उसकी अगर net worth हो गई, वैल्यू हो गई तो बहुत उछलते हैं, बहुत कूदते हैं। दो लाख की वेबसाइट है, तीन लाख हो गई तो और भी ज़्यादा उछलेंगे, चार लाख हो गई तो और भी ज़्यादा उछलेंगे, लेकिन उससे ज़्यादा तो ज़्यादातर लोग पहुँच ही नहीं पाते हैं। लेकिन अगर onpassive डॉट कॉम की बात करें तो इसकी वैल्यू है वो है साढ़े पाँच करोड़ इंडियन रुपीज़ के लगभग। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि onpassive कंपनी का कद कितना बड़ा हो चुका है। और अब यहाँ पे और भी रूट डोमेन तो onpassive डॉट कॉम है, ये देख लीजिए आप। मैं यहाँ पे ये कुछ और दिया गया है, onpassive dot com hosted where is location दी गई है। तो यहाँ पे थोड़ा सर्वर एसबर्न, सर्वर लोकेशन यहाँ पे आप देख लीजिए, एसबर्न वर्जीनिया वी ए, ये पूरा यूनाइटेड स्टेट यूएस। यहाँ पे ये एड्रेस दिया गया है पूरा का पूरा, इसको देख सकते हैं आप। ये तो बहुत सारी चीज़ें हैं अगर इनमें हम जाएं गहराई में। और यहाँ पे एक मेन चीज़ और है, तो ये देख लीजिए कि जो गूगल सेफ ब्राउजिंग, इसने इसको ठीक कर दिया है, यानी कि ठीक का निशान दिया है। This site is not currently currently listed as suspicious, यानी कि कोई दिक्कत इस वेबसाइट में नहीं है। एस एस एल चेक चेकर ने अगर इसको वेरीफाई किया है तो इसने भी वेरीफाई कर दिया है। onpassive dot com supports H T T P S, आप देखते होंगे onpassive की वेबसाइट पे एक लॉक लगा होता है और एच टी टी पी एस लिखा होता है, यानी कि वो फुल सिक्योरिटी है इसकी, ठीक है। onpassive डॉट कॉम इसका जो है नेम है। अभी ये जो डेटा हम लोग आपस में देख रहे हैं, ये आ, मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। ये हमारा ओ ट्रैकर एक प्रोडक्ट है, उस पर भी हम लोग दूसरी वेबसाइट का ऐसे ही डेटा देखा करेंगे और दुनिया देखा करेगी, ठीक है ना। तो ये इस तरह का डेटा यहाँ पे पूरा का पूरा जो onpassive का आया हुआ है, ऐसे ही हम लोग ओ ट्रैकर पे दूसरी वेबसाइट का, दूसरी चीज़ों का डेटा हम लोग आने वाले टाइम में देखा करेंगे, ठीक है ना। तो इसके बाद हम जब बात करेंगे GOFOUNDERS की, तो उसकी चीज़ें इससे कई गुना ज़्यादा मिलेंगी, कई चीज़ें तो, और रेवेन्यू भी और भी सारी चीज़ें ये सारी दिखेंगी। ये टॉप साइट्स दिखा रहे हैं यहाँ पे, गूगल आप जानते हैं, यूट्यूब और ये सारी चीज़ें। तो इसके बाद हम बात करेंगे GOFOUNDERS डॉट नेट की, ठीक है। तो अभी यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं GOFOUNDERS डॉट नेट। देखिए अब आएगा आपको असली मज़ा। तो what technology does GOFOUNDERS dot net use, कौन सी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहा है? एनालिटिक्स की, वही सेम गूगल एनालिटिक्स। और फिर यहाँ पे font scripts, Google font API ये दिखा रहा है। वेब सर्वर्स, तो यहाँ पे ये N G I N X, ठीक है, तो ये दिखा रहा है। और जावा का ये जावा स्क्रिप्ट यहाँ पे दो हो गई, स्वीट अलर्ट और जे क्वेरी, ठीक है। GOFOUNDERS dot net profile, become a founder, go founder sign up, और कीवर्ड ये go founders, go founder OnPassive, go founders review, तो ये सारे कीवर्ड से ये सर्च में आता है, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए ट्रैफिक समरी, ठीक है, चार लाख चौदह हज़ार सौ, चार लाख चौदह हज़ार सौ लोग हर रोज़ यहाँ पे आ रहे हैं GOFOUNDERS की वेबसाइट पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितना फ़र्क हो गया onpassive की वेबसाइट पे और गो फाउंडर की वेबसाइट पे। वहाँ पे सत्तर अस्सी हज़ार के, अठहत्तर हज़ार के करीब था यहाँ पे डेली विजिटर, लेकिन यहाँ पे कई गुना हो गया, चार लाख चौदह हज़ार सौ लोग हर रोज़ यहाँ पे विजिट कर रहे हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप इसे भी देख सकते हैं। अब इसके बाद Alexa Alexa rank, Alexa rank देखिए छः हज़ार आठ सौ चौंसठ, पूरी दुनिया में वर्ल्ड वाइड जितनी भी ये वेबसाइट हैं उनमें से छः हज़ार आठ सौ चौंसठवें नंबर पर रैंक कर रहा है GOFOUNDERS डॉट नेट, जो अपने आप में बहुत ही बड़ी बात है दोस्तों। onpassive का आपने देखा कुछ सैंतालीस हज़ार के करीब था, चालीस हज़ार से पचास हज़ार के बीच में था, लेकिन GOFOUNDERS जो है वो छः हज़ार आठ सौ चौंसठवें नंबर पर रैंक कर रहा है, यानी कि छः हज़ार आठ सौ चौंसठ में नंबर पे गो फाउंडर रैंक कर रहा है और onpassive रैंक कर रहा था करीब सैंतालीस हज़ार के करीब। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। बाउंस रेट की बात करें तो तेईस दशमलव चार छः परसेंट एवरेज विजिट ड्यूरेशन यहाँ पे देखिए कमाल ही हो गया, सत्रह दशमलव जीरो पाँच मिनट। अब यहाँ पे आप देखिए जब कोई यहाँ पे विजिट करता है तो सत्रह मिनट का टाइम यहाँ पे वो स्पेंड करता है। कितना इंटरेस्टिंग, कितना इंटरेस्ट वो यहाँ पे ले रहा है। अब अगर बात करें ट्रैफिक सोर्स की तो डायरेक्ट से करीब नब्बे परसेंट, रेफरल से चार दशमलव दो छः परसेंट, सर्च से यहाँ पे लगभग तीन परसेंट और सोशल से तीन दशमलव तीन चार परसेंट, यानी कि विभिन्न सोशल मीडिया एप्लीकेशन से तो ये लोग आ रहे हैं। पेड से भी यहाँ पे दिखा रहा है जीरो दशमलव जीरो तीन परसेंट और डेस्कटॉप पे वही है, डेस्कटॉप पे ये यहाँ पे छियासी दशमलव सात चार सात परसेंट गो GOFOUNDERS को जो है खोला जा रहा है। मोबाइल पे तेरह दशमलव पाँच तीन परसेंट। विजिटर बाय कंट्री, अब यहाँ पे देखिए ये जो न्यू गिनिया है यहाँ पे तीसरे नंबर पे रैंक थ्री पे, पेज व्यू अठावन दशमलव तीन परसेंट, यहाँ पे सबसे ज़्यादा आ रहे हैं लोग अठावन दशमलव तीन परसेंट, ये जो पापुआ न्यू गिनिया है, ठीक है ना। तो यहाँ पे फिर दूसरे नंबर पे है यूनाइटेड स्टेट, यहाँ पे आ रहे हैं छः हज़ार, यहाँ पे रैंक कर रहा है छः हज़ार एक सौ तैंतीस और सत्रह दशमलव आठ परसेंट, और इंडिया से नौ हज़ार तीन सौ अठारह पे रैंक कर रहा है और छः दशमलव सात परसेंट। कमाल की बात यह है कि जो ये न्यू गिनिया है यहाँ पे तीसरे नंबर पे रैंक कर रहा है इस देश में, यानी कि कितनी वेबसाइट चलती हैं एक देश में आप भी जानते हैं, लेकिन तीसरे नंबर पे रैंक कर रहा है। फिर बाकी ये कनाडा आ गया, ऑस्ट्रेलिया, यूनाइटेड अरब अमीरात आ गया, बांग्लादेश, थाईलैंड, कोलंबिया, पाकिस्तान, ये बेलीज, मोरक्को, वियतनाम, ये कितने देश आ गए यहाँ पे। तो यहाँ पे ये पूरा डेटा मैं आपको बता रहा था कि जब गो फाउंडर का आप देखेंगे तो वो onpassive से कई गुना ज़्यादा आपको मिलेगा, ठीक है। तो gofounders डॉट नेट पे ही विजिटर जाते हैं और इसके बाद यहाँ पे नीचे चलते हैं। सोशली इंगेज्ड, यहाँ पे ये देखिए फेसबुक हो गया, गूगल प्लस हो गया, लिंक्डइन हो गया, ये सब चीज़ें। डेली रेवेन्यू, अब डेली रेवेन्यू की अगर बात करें, देखिए वहाँ पे अपना कितना था एक हज़ार, ठीक है ना। अब यहाँ पे हो गया तेरह हज़ार एक सौ चौदह डॉलर, यानी कि उससे तेरह गुना हो गया जो डेली रेवेन्यू आ रहा है गो फाउंडर के पास। वैसे तो गो फाउंडर onpassive एक ही चीज़ है, लेकिन दो चीज़ों से रेवेन्यू आ रहा है, onpassive से भी आ रहा है और यहाँ गो फाउंडर से भी आ रहा है। तेरह गुना ज़्यादा रेवेन्यू यहाँ पे आ रहा है, यानी चौहत्तर हज़ार जो थे उसको अब तेरह से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए और ये हो जाएगा करीब आठ लाख के आसपास डेली का रेवेन्यू GOFOUNDERS website का, ठीक है ना। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि डेली रेवेन्यू आपके सामने है। ये जो ये चीज़ें हैं, ये वेबसाइट है, ये झूठ नहीं बोलती हैं। तो एस्टिमेटेड है ये, यहाँ पे all earnings values are estimated only, यानी कि एस्टिमेटेड है ये, इतना अंदाज़ा लगा के जो जो चीज़ें चल रही हैं दुनिया में उनका ये पूरा कंक्लूजन निकाल के देते हैं। इनकी खुद की भी वेबसाइट है, तो इनका कितना आता है औरों का कितना आता है ये पूरा यहाँ पे एस्टिमेटेड कर देते हैं। तो यहाँ onpassive डॉट कॉम का कितना था एक हज़ार डॉलर के आसपास, और यहाँ पे तेरह हज़ार डॉलर प्लस, ठीक है ना। तो ये आप देख लीजिए तेरह गुना हो गया और तेरह हज़ार एक सौ चौदह डॉलर का डेली रेवेन्यू onpassive, ये onpassive कंपनी का जो GOFOUNDERS है उसके पास आ रहा है। डेली अर्निंग बाय कंट्री यहाँ पे फिर पहले नंबर पे है यूनाइटेड स्टेट और दूसरे नंबर पे है ये न्यू गिनिया, ठीक है ना। तो वहाँ पे था दूसरे नंबर पे इंडिया, लेकिन यहाँ पे न्यू गिनिया है और फिर है कनाडा, फिर ऑस्ट्रेलिया और पाँचवें नंबर पे जाके इंडिया है, ठीक है ना। यानी कि यहाँ पे जो अर्निंग आ रही है GOFOUNDERS वेबसाइट के पास वो सबसे ज़्यादा यूनाइटेड स्टेट से, जो onpassive की गो फाउंडर की अपनी कंट्री है, एस मुफारा सर जो इसके सीईओ हैं उनकी अपनी कंट्री है। और फिर ये Canada, Australia, India, United Arab Emirates, Bangladesh, Pakistan, Thailand, फिर वो सारी कंट्री आ गई। तो देखिए गो फाउंडर में और onpassive की वेबसाइट में कितना फ़र्क हो गया, यानी कि कितनी इनकम यहाँ से हो रही है। डेली रेवेन्यू लॉस देखिए इतना तो लॉस होने का चांसेस रहता है जित जितनी इनकम भी नहीं थी onpassive की वेबसाइट की, ठीक है ना। तो ये आपको यहाँ पे साफ साफ दिखाई दे रहा है, ठीक है। डेली रेवेन्यू बाय कंट्री ये सारा डेटा है, चाहे तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। वेबसाइट वैल्यू, अब gofounders डॉट नेट की जो वेबसाइट वैल्यू है यहाँ पे आप देखिए पचानवे लाख तिहत्तर हज़ार पाँच सौ तीन डॉलर, वहाँ पे थी सात लाख कुछ और यहाँ पे पचानवे लाख, तो ये कम से कम भी आठ आठ गुना ज़्यादा हो गई, उससे आठ गुना ज़्यादा, यानी कि पैंतालीस करोड़ के लगभग ये पहुँच गया है, यानी कि पैंतालीस करोड़ के लगभग W W dot go founders dot net की वेबसाइट की वैल्यू है। अगर इसको मतलब एक सेल करने का तो मतलब ही नहीं है, लेकिन अगर देखा जाए कीमत किसी चीज़ की तो वो इसकी लगभग पैंतालीस करोड़ के लगभग है। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं आसानी से। तो ये सारी चीज़ें थी दोस्तों। और यहाँ पे ये सर्वर की बात करें, ये सर्वर आईपी एड्रेस भी आ गया। ये जब मैं देखता हूँ सेम वही है सर्वर का onpassive वाला, जब भी मैं देखता हूँ तो मेरे को ओ ट्रैकर अपना प्रोडक्ट याद आता है, क्योंकि उसने दिखाई थी ये सारी चीज़ें किसी एक चीज़ की। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे आप देख लीजिए गो फाउंडर की और onpassive की। दोस्तों ये वीडियो में कुछ ये एच टी टी पी, ये एस एस एल चेक पहले भी बता दिया था, इसने इसको भी वेरीफाई किया है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे, इससे ब्राउजिंग भी यहाँ पे ये वेरीफाई है सब कुछ, कोई दिक्कत नहीं है, किसी प्रकार की कोई शिकायत नहीं आई है, ये भी सब कुछ ठीक है, ओके है यहाँ पे। तो ये सारी चीज़ें हैं। अभी onpassive का मैंने इस वीडियो में आपको Alexa rank onpassive का और गो फाउंडर का भी दिखा दिया, और इसके सर्वर वगैरह और एड्रेस वगैरह, आईपी एड्रेस भी आप चाहे तो देख सकते थे स्क्रीनशॉट लेके, अगर उधर आप ध्यान दें उस टाइप में आपका इंटरेस्ट है तो। तो ये सारी चीज़ें हैं ऑन पैसिव डॉट कॉम के बारे में। डेली रेवेन्यू कितना है ये भी मैंने आपको दिखा दिया बिना फाउंडर्स के, यानी कि सिर्फ विजिटर से जो कंपनी के पास रेवेन्यू आ रहा है वो भी इस वीडियो में सारा सब कुछ आपको दिखा दिया। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो और ये जानकारी आपको बहुत पसंद आई होगी और कहीं ना कहीं आपके ये काम ज़रूर आएगी। और इसी उम्मीद के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and bye bye.